नमस्कार दोस्तों, जीवन में हम सक्सेस क्यों नहीं हो पाते, क्यों पीछे रह जाते हैं? सबसे बड़ा कारण है कि हमें अपने आप पे विश्वास नहीं होता। कभी-कभी हम उस संकल्प को पूरा करने के लिए रास्ते पे जा रहे होते हैं, किसी ने कह दिया तू किस काम में लग गया, ये तो हो नहीं सकता, कितने लोग करते रहे, आप में नकारात्मक भावना आ जाती है। कभी-कभी सबसे बड़ा डर, बड़ा भय आपको होता है कि मैं फेल ना हो जाऊं, मैं फेल हो गया तो लोग क्या कहेंगे, मैं पास नहीं हुआ तो लोग क्या कहेंगे। ऐसी बात अगर अमेरिका के प्रेसिडेंट इब्राहिम लिंकन सोचते, वो तो फिर पहली बार इलेक्शन लड़के बैठ जाते घर में। कितनी बार उन्होंने इलेक्शन लड़ी, फेल हुए, फिर लड़ी, फिर हारे, फिर लड़ी, फिर हारे, और ऐसे प्रेसिडेंट बने जिन्होंने पूरे विश्व को एक नई दिशा दी। मैंने ऐसे बच्चों को देखा है, ऐसे व्यक्तियों को देखा है, मिला हूँ, जो दसवीं तक बिल्कुल साधारण स्टूडेंट थे। अचानक लगा कि नहीं, मैं तो आईपीएस, आईएएस बन सकता हूँ। लोगों ने मजाक किया, पर उन्होंने बन के दिखाया, बन गए। भगवान ने, ईश्वर ने हमारे ब्रेन को, हमारे मन को असीम शक्ति दी है। हम उस शक्ति का दस परसेंट भी प्रयोग नहीं करते। और जैसे जैसे हम साधक बनते हैं, हम साधना में गहराई से आगे बढ़ते हैं, हमारे की, हमारे मन की सोचने की शक्ति बहुत विकसित हो जाती है। हमारा कलेक्टिव माइंड बहुत स्ट्रांग हो जाता है और जो भी चाहिए हमें पूरे ब्रह्मांड से, पूरे वर्ल्ड से कलेक्ट करके हमारे लिए ले आता है। दोस्तों, हमारा नाभि चक्रा, हमारा हार्ट चक्रा, हमारा आज्ञा चक्रा, तीन चक्रा का बैलेंस आपको ऐसी स्थिति में ले आता है कि आपके लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं रह जाता। कभी हम सोचते हैं कि उसके कारण हमारा नहीं हुआ, उसके कारण हमारा नहीं हुआ, उसके कारण हमारा नहीं हुआ। ये झूठ बात है। आप ही अपने सबसे बड़े दुश्मन हो और आप ही अपने सबसे बड़े दोस्त हो। आपके, आप अगर कामयाब होना चाहते हैं बेटा, आप सक्सेस होना चाहते हैं, तो आप जो भी नेगेटिव आपके लिए बोलते हैं, आपको कहते हैं, उनसे दूर हट जाइए और किसी को डाउन करने की बात ना सोचिए। आप कैसे ऊपर उठ सकते हो उसके लिए प्रयास कीजिए, तो आप साधारण नहीं रहेंगे। कभी-कभी आपको टीचर ने कह दिया, आपके दोस्त ने कह दिया, खास करके मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूँ जो अभी पंद्रह साल के हैं, बीस साल के हैं, पच्चीस साल के हैं। आप अपने बड़े स्वप्न बनाएं, बड़े ड्रीम बनाएं और स्टडी करने की आदत डालें। कुछ अच्छी बुक्स, अच्छी किताबें ज़रूर पढ़ें। आधा घंटा, घंटा रोज़ एक्स्ट्रा ज़रूर पढ़ें। आपका जो स्कूल की शिक्षा है उसके अलावा कुछ और भी पढ़ें। और आधा घंटा, चालीस मिनट, कम से कम चालीस मिनट, एक्चुअल कहते हैं ट्वेंटी फोर आवर होते हैं। ट्वेंटी फोर आवर में एक आवर में एक मिनट भगवान के चरणों में देना चाहिए। और आप ऐसे ट्वेंटी फोर मिनट मिनिमम अपने भगवान के चरणों में दें, उनके मंत्र का जाप करें, अपने इष्ट के मंत्र का जाप करें, साधना करें और जो भी आपका संकल्प है उसको विजुलाइज करने की कोशिश करें, पिक्चराइज करने की कोशिश करें और किसी को भी डाउन करने की कोशिश ना करें। आपके लिए सबसे पावरफुल मंत्र, सबसे शक्तिशाली मंत्र एम हरीम कलीम चामुंडाय विचय। एम माँ सरस्वती कृपा करना, माँ भगवती, अच्छा ज्ञान देना, अच्छा नॉलेज देना, अच्छे विचार देना। अच्छे विचार आ गए हरीम हे महालक्ष्मी, हे माँ, उन विचारों को पूरा करने के लिए, प्रैक्टिकल रूप देने के लिए समर्थ्या देना, शक्ति देना। कलीम महाकाली, जो भी रुकावटें आएँ, जो भी नकारात्मक शक्तियाँ आएँ, उनका विनाश करना, आगे बढ़ाना। ओम एम हरीम कलीम चामुंडा माँ मेरे साथ रहना, मेरे अंदर भी में भी बाहर में भी जो चंडमुंड राक्षस हैं उनका विनाश करना। माँ दुर्गा आपको प्रणाम करता हूँ। आपको एम ओम नहीं लगाना है, एम हरीम कलीम चामुंडाय विचे। आप सक्सेस होएं, कामयाब होएं, आपके ड्रीम पूरे हों। इसी के साथ इजाज़त लेता हूँ।